हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल अविरल धारा। तो आइए आज वीडियो में बात करते हैं types of volcanoes के, जो ज्वालामुखी होते हैं उनके कौन-कौन से प्रकार होते हैं। देखिए कोई चीज जो है वो समझना एकदम आसान है, बस आप उसको ध्यान लगा करके समझिए और आइए इसको भी ध्यान लगा करके समझते हैं। तो जो volcano के प्रकार हैं, ज्वालामुखी के प्रकार हैं, सबसे पहले Eruption के आधार पर, उसका जो उद्गार होता है उसके आधार पर इसको दो भागों में विभाजित किया जाता है। कौन-कौन से दो भाग हैं? सबसे पहले सेंट्रल Eruption volcano और दूसरा है Fissure eruption volcano. आप जैसे कि आप इसके नाम से ही समझ सकते हैं, सेंट्रल Eruption का मतलब क्या है कि जो वॉल्केनिक मटेरियल निकल रहा है, ज्वालामुखी पदार्थ है, वो एक बीच में से कहीं से निकल रहा है। मतलब इसमें ये होता है कि जैसे ये वॉल्केनिक कोन है, ये कोई माउंटेन है, वॉल्केनिक माउंटेन, और बीच में ये वॉल्केनिक जो है वो पाइप है, तो वॉल्केनिक पाइप के थ्रू मटेरियल ऊपर आकर के खूब ब्लास्ट के साथ में जो है वो निकलता है और निकलने के बाद दोनों साइड में डिपॉजिट होता है और मटेरियल इससे ऊपर निकला, दोनों साइड में, थोड़ा मैं कलर बदल देता हूँ, ओके, तो मटेरियल इस सेंट्रल वेंट से निकल करके दोनों साइड में ऐसे मटेरियल डिपॉजिट होता है और डिपॉजिट होने के बाद एक प्रॉपर कोन का फॉर्मेशन कर लेता है, एक बड़ा सा शंकु बनाता है। तो इस तरीके से जब आप सेंट्रल Eruption volcano की बात करेंगे तो सेंट्रल Eruption volcano में जो Lava और डेब्रीज जो भी मटेरियल निकलता है, एक सेंट्रल वेंट से निकलता है, पाइप से निकलता है और निकल करके ऊपर जो है वो खूब ब्लास्ट के साथ में निकल करके आता है और ब्लास्ट के साथ मतलब विध्वंस करता हुआ खूब तेजी से निकलता है बूम की आवाज के साथ, और दोनों साइड में डिपॉजिट होता है। तो इस तरीके से एक सिमेट्रिकल आप देखेंगे, सिमेट्रिकल कोन बनता है। इस तरफ जो भी जो है वो लगभग एक प्रॉपर शेप बनता है, इस तरफ भी राइट लेफ्ट दोनों, दोनों लिम्ब, मतलब चारों तरफ एक सिमेट्रिकल कोन टाइप का फॉर्मेशन करके जो है मटेरियल डिपॉजिट होता है। तो ज्यादातर इस केस में वॉल्केनिक माउंटेन्स देखेंगे आप या Volcanic आइलैंड्स होते हैं, इनका निर्माण होता है। और ये जो रॉक्स होती हैं ज्यादातर इसकी जो होती हैं वो ग्रेनाइटिक नेचर, नेचर की बनती हैं। और ज्यादातर ये जो मिलता है ये मिलता कहाँ पर? ये मिलता है डिस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन्स पे। डिस्ट्रक्टिव का मतलब मैंने बताया था जब दो प्लेट्स आपस में कन्वर्ज होती हैं तो कन्वर्ज होने के बाद मटेरियल नीचे टूट करके जाता है। तो जहां प्लेटें कन्वर्ज होती हैं, मिलती हैं, लड़ती हैं, भिड़ती हैं, वहीं पर होती है डिस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन। तो ज्यादातर ये central eruption volcano destructive plate margin पे मिलता है। सिलिका का कंटेंट जो मटेरियल बाहर आता है उसमें काफी होता है, सिलिका की मात्रा पर्याप्त होती है, मटेरियल निकल करके बाहर आता है और डिपॉजिट होता है। तो मटेरियल जो होता है सिलिका के होने के कारण से एसिडिक होता है, अम्लीय प्रकृति का होता है। अब इसके अगर मैं देखूं, सब डिवीजन करूं या आप कह लीजिए इसके टाइप्स की बात करूं, सेंट्रल eruption volcano में जो है वो इनको हिंदी में केंद्रीय उद्गार का ज्वालामुखी कहा जाता है। तो कौन कौन से हैं? हवाई, Hawaiian type, Strombolian type, Vesuvius type, Pelian type, Vulcanian type and Icelandic type. ये सेंट्रल eruption volcano के प्रकार हैं। मतलब अगर हवाई जिस तरह से eruption करता है उस तरह से eruption हो रहा है तो वो जितने volcano उस तरह के eruption कर रहे हैं वो हवाईयन टाइप के हो गए। स्ट्राम्बोलिया, Stromboli की तरह कर रहे हैं तो स्ट्राम्बोलियन टाइप के हो गए। तो ये सेंट्रल eruption volcano के टाइप्स हैं, इस पॉइंट को याद रखिएगा। ओके, और दूसरा जो प्रकार है वो है Fissure eruption volcano. अभी मैं इसको आगे आपसे इमेज में भी दिखा करके आपसे डिस्कस करूंगा। फिश्योर का मतलब दरारी उद्भेदन वाले ज्वालामुखी। तो ज्यादातर इस तरीके के ज्वालामुखी कहाँ मिलते हैं? जो भैया मिड ओशनिक रिज है, मिड ओशनिक रिज या मध्य अटलांटिक कटक या मिड अटलांटिक रिज, तो यहाँ पर मिलते हैं। इसमें होता क्या है कि जब जो किसी भी जमीन पर कहीं पर भी जब वॉल्केनिक मटेरियल नीचे से ऊपर आता है और अगर वॉल्केनिक मटेरियल एक प्रॉपर वेंट का फॉर्मेशन नहीं करता है, प्रॉपर पाइप तरीके की बना करके नहीं निकलता है, वो क्या करता है, ऐसे धीरे धीरे कहीं से जगह खोज करके निकलता है और ऐसे निकल करके डिपॉजिट हो जाता है। तो आप देखेंगे इसमें जो एक्टिविटी होती है वो ज्यादा एक्सप्लोसिव एक्टिविटी नहीं होती है। बिना एक्सप्लोजन के मटेरियल जो आपके फिश्योर होते हैं, कहीं पे गैप होते हैं, उनसे निकलता है, या कहीं पर रिफ्टिंग हुई होती है, जमीन फटी हुई होती है, तो उनसे मटेरियल जो है वो निकलता है। निकलने के बाद डिपॉजिट होता है और डिपॉजिट होने के बाद निर्माण करता है प्लेट्यूज का। तो इस केस में ज्यादातर पठारों का निर्माण होता है, जैसे कि अपना दक्कन का पठार इसी तरीके से बना हुआ है, तमिलनाडु का पठार, ये सारे लगभग इसी तरीके से बने हुए हैं। तो इसमें का जो मटेरियल निकलता है उसमें सिलिका की मात्रा कम होती है। सिलिका की मात्रा कम होने के कारण, मतलब बालू टाइप कम पदार्थ कम होता है, उसकी मात्रा कम होने के कारण ये थोड़ा सा जो होता है गाढ़ा नहीं होता है, ये कैसा होता है, हल्का होता है। इस इसकी फ्लूइडिटी जो होती है वो हाई होती है, मतलब कि गाढ़ापन नहीं होता है, पतला पदार्थ होता है और वो बह बह करके ऐसे दूर तक बहता है, बेसिक नेचर होता है। क्षारीय प्रकृति का जो Magma आपका होता है, बाहर निकल के Magma Lava हो जाता है, तो वो क्षारीय प्रकृति का होता है। तो बहुत सारे प्लेट्यूज इससे बने हुए हैं। और जैसे मैंने बताया सेंट्रल eruption volcano ये कहाँ बनते हैं, जहां पर प्लेट्स आकर के दोनों कन्वर्ज हो रही हैं। लेकिन ज्यादातर जो फिश्योर eruption volcano होते हैं, जहां पर प्लेट्स क्या होती हैं, दूर भागती हैं, एक दूसरे के अपोजिट भागती हैं, मतलब कि जिनको आप बोल सकते हो कि कंस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन्स जो होती हैं, वहां से मटेरियल निकल करके आकर के ऐसे डिपॉजिट होता है। हमारे मिड ओशनिक रिजेस पे यही हो रहा है। ओके, अब आइए देखते हैं आगे इसको कुछ पिक्चर्स के माध्यम से। अब आप यहाँ पर जो ये देख रहे हैं, ये एक केंद्रीय उद्गार का ज्वालामुखी है, सेंट्रली इरप्टिंग volcano है। अब इसमें आप देखिए, जैसे मैंने पहले बताया क्या होता है, नीचे से मटेरियल एक प्रॉपर वेंट बनाते हुए, एक प्रॉपर पाइप के थ्रू ऊपर की तरफ मटेरियल भागता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं वॉल्केनिक मटेरियल एक पाइप के थ्रू, देखिए हरा हरा मैं ड्रॉ कर रहा हूँ ना, हरा पीला लाल रहता है, थोड़ा अच्छा लगता है। तो मटेरियल एक पाइप के थ्रू आता है और खूब एक्सप्लोजन के साथ में, ये खूब एक्सप्लोजन के साथ में बहता है। तो जब इस तरीके से मटेरियल बाहर निकलता है एक्सप्लोजन के साथ में, तो ये बोलते हैं सेंट्रली इरप्टिंग volcano. इसमें मैंने जैसे पहले बताया, आकर के मटेरियल डिपॉजिट होता है और एक प्रॉपर कोन का, शंकु का निर्माण होता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपका हो गया सेंट्रल इरप्टिंग volcano. ये यहाँ पर एक इमेज बनी हुई है, साथ में ही लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं कि कैसे नीचे से पाइप के थ्रू मटेरियल निकला ब्लास्ट के साथ, एकदम चमक दमक के साथ, और विध्वंस करते हुए इसके साथ volcanic ash, rocks, water vapour जो भी होता है वो सब निकलता है और निकल करके साइड साइड में डिपॉजिट होकर के कोन का फॉर्मेशन कर रहा है। तो ये आपका हो गया सेंट्रल इरप्टिंग volcano. अब आइए देखते हैं फिश्योर eruption किस तरीके से होता है। जैसे कि आप इस पाइप इस इधर ही देख सकते हैं कि यहाँ पर जैसे ये पाइप से मटेरियल निकल रहा है, तो निकलते निकलते मटेरियल क्या होता है, कहीं पर देखिए एक बगल में दूसरी वेंट डेवलप हो गई, ये स्ट्रेट नहीं है, मटेरियल ने कहीं पर रॉक्स बीच में चट्टाने जो है वो कमजोर अगर इसको मिल गई तो उसको तोड़ करके बगल से निकल जाता है ऐसे, और थोड़ा थोड़ा ऐसे पदार्थ साइड से निकल निकल करके, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, बहता है। तो जब इस तरीके से भी निकल करके बहता है तो भी उसको फिश्योर की कैटेगरी में रखा जाता है। लेकिन जरूरी नहीं इसी तरीके से हो, कहीं से भी जो है वो मटेरियल जो है वो ऐसे निकल करके और डिपॉजिट हो सकता है। तो फिश्योर eruption आपका जो होता है वो एक प्रॉपर, मतलब ये कह सकते हैं वर्टिकल वेंट का फॉर्मेशन उसके केस में नहीं होता है और इतना एक्सप्लोजन के साथ मटेरियल नहीं निकलता है जितना कि सेंट्रल इरप्टिंग volcano में निकल रहा है। देखिए ये जो इमेज दिख रही है आपको स्क्रीन पर, ये है फिश्योर eruption वाला volcano. यहाँ पर इस eruption जो हो रहा है वो Fissure eruption हो रहा है, मतलब ऐसे प्रॉपर जो है वो एक वॉल्केनिक पाइप के थ्रू नहीं हो रहा है, ऐसे ही सरफेस, सरफेस पे जो है वो कहीं से नीचे से ऐसे मटेरियल निकल करके जो है वो कहीं पर आकर के डिपॉजिट होने लग रहा है। और ये क्या हो रहा है, लेस एक्सप्लोजिव एक्टिविटी के साथ हो रहा है, ज्यादा एक्सप्लोजन नहीं हो रहा है। और ऐसी चीजें कहाँ पे होती हैं, जैसे मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जहां पर प्लेट्स क्या होती हैं, एक दूसरे से दूर भागती हैं, डाइवर्जिंग प्लेट बाउंड्रीज के आसपास ऐसा ज्यादा होता है। तो याद रखिएगा पॉइंट कहाँ पे ज्यादा होता है, जहां पर प्लेट्स क्या होती हैं, डाइवर्ज होती हैं। हमारे मिड ओशनिक रिज में, मतलब अटलांटिक महासागर में ऐसे ही हो रहा है, प्लेट दूर दूर भाग रही हैं और नीचे से जगह पा करके मटेरियल धीरे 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 फुसफुस करता हुआ आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक रिफ्ट टाइप का फॉर्मेशन ऐसे हुआ है। क्या हो रही हैं, ये दो लैंड मासेस हैं, ये जैसा लग रहा है कि ये बाहर की तरफ दूर जा रहे हैं और बीच में से एक गैप का फॉर्मेशन हुआ है और वहीं से वॉल्केनिक मटेरियल आपका निकल करके आ रहा है। और निकलने के बाद आप देख सकते हैं मटेरियल जो है आपको ऐसे दिख रहा होगा कि इसकी फ्लूइडिटी ज्यादा है, गाढ़ापन इसमें कम है, समझ रहे हैं। तो गाढ़ापन कम होने के कारण ये ऐसे बाहर की तरफ बह बह करके भाग रहा है। और इससे ज्यादातर क्या मैंने बताया, प्लेट्यूज वगैरह का जो फॉर्मेशन होता है वो इस तरीके से जब फिश्योर काइंड का eruption, जब दरारों के थ्रू उद्भेदन होता है तब होता है। Lava का नेचर इसमें क्या होगा, बेसिक नेचर होगा, बेसाल्टिक टाइप का Lava जो होता है वो आपका निकलता है। जब सिलिका की मात्रा कम रहती है तो वो बेसाल्टिक टाइप का हो जाता है, ठीक है। और सिलिका की मात्रा से ही गाढ़ापन डिसाइड होता है, अगर ज्यादा सिलिका है तो मतलब ज्यादा गाढ़ा है, कम सिलिका है तो मतलब वो कम गाढ़ा है। तो ये volcano के प्रकार हो गए किसके आधार पर, ये हो गए volcano के प्रकार eruption के आधार पर, मतलब किस तरीके से eruption कहाँ किस जगह से हो रहा है। अब आइए देखते हैं volcano के प्रकार based on frequency of eruption, कितनी मात्रा में eruption हो रहा है, कितनी बार eruption हो रहा है, तो उसकी, उसके आधार पर eruption की उद्गार की बारंबारता के आधार पर आइए देखते हैं कौन-कौन से टाइप के volcano होते हैं।
तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि उद्गार की बारंबारता के आधार पर कौन-कौन से तरीके के Volcano होते हैं। तीन तरीके के Volcano हैं। कौन-कौन से? एक्टिव हैं, सक्रिय हैं, पैसिव हैं, जो अक्रिय हैं, सक्रिय नहीं हैं, और आपके जो हैं वो Dead Volcano हैं। There are three types of volcanoes based on the frequency of eruption. Active मतलब सक्रिय, पैसिव का मतलब जो है वो निष्क्रिय या अक्रिय जिसे आप कह सकते हैं, और डेड का मतलब मृतक, डेड या एक्सटिंक्ट Volcano. इसमें एक्टिव का मतलब क्या है कि Volcano जो है वो जल्दी में ही उसका उद्गार हुआ है और उद्गार जो है वो लगातार उससे होता रहा है, उद्गार होता रहा है। Lava जो निकलता है अंदर होता है तो Magma, ऊपर आके Lava बनता है, तो Lava का उद्गार लगातार होता रहता है। अगर बीच में रुक भी जाता है कुछ टाइम के लिए तो इसमें क्या होता है, अगर मान लो कुछ टाइम के लिए रुक गया तो कम से कम गैसेस वगैरह जो है वो निकलती हैं, लेकिन हर दो चार साल में इसका eruption एक बार हो जाता है मटेरियल का। तो अगर इस तरीके से होता है तो उसको बोला जाता है Active volcano, जो कि एकदम एक्टिव स्टेज में रहता है ना। जैसे अभी हम लोग एक्टिव स्टूडेंट्स हैं, नौकरी लगने के बाद हम लोग पैसिव हो जाते हैं, अभी ज्यादा पढ़ते लिखते हैं, नौकरी लग गई तो पैसिव हो गए, पढ़ना लिखना छोड़ के फिर और भी काम होते हैं जिंदगी में। ओके, तो यही है। तो Active volcano का मतलब लगातार eruption जिसमें होते रहते हैं समय के साथ। एग्जाम्पल कोटोपैक्सी, तो याद रखिएगा कोटोपैक्सी Barren Island India का है भैया, सब इंडिया का। इससे क्वेश्चन भी आया हुआ था, यूपीएससी में भी आया था और यूजीसी नेट के एग्जाम में भी आता है, हर एग्जाम में आता है। Only active volcano of India is Barren. तो कोटोपैक्सी आपका हो गया, कहाँ है कोटोपैक्सी? इक्वाडोर में है कोटोपैक्सी। बैरेन, माउंट किलायू हो गया आपका, क्रेकाटोआ हो गया, क्रेकाटोआ इंडोनेशिया, तो ये भी जो आपका है ये भी इसी में है, एक्टिव है। पिनाटुबो हो गया, पिनाटुबो कहाँ पे है? पिनाटुबो फिलीपींस। आगे मैं आपको एक लिस्ट बना करके बता दूंगा कि ये सारे Volcanoes कहाँ हैं, पर इनको आप याद रखिएगा। पिनाटुबो हो गया, Stromboli हो गया, एटना हो गया, ये दोनों इटली में है। Stromboli को light house of the Mediterranean, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। महत्वपूर्ण बात है एकदम, है ना, पोटली बांध लीजिए, रख लीजिए दिमाग में। ओके, फिर दूसरा हो गया पैसिव और डॉर्मेंट Volcano. पैसिव का मतलब क्या है कि इसमें, इसमें जैसे एक्टिव में लगातार eruption होते रहते हैं, पैसिव में eruption एक बार होता है फिर दस पंद्रह साल के लिए बंद हो जाता है eruption. हाँ, लेकिन बीच बीच में से उसमें गैसेस वगैरह जो होती हैं, गैस हो गया, वाटर वेपर हो गया, मतलब धुआं वगैरह फेंकता रहता है समय समय पे। तो जब कोई Volcano समय समय पे धुआं फेंक रहा है तो इसका मतलब वो क्या है, Passive volcano हो गया है या फिर डॉर्मेंट Volcano हो गया है।
तो डॉर्मेंट Volcanoes जो हैं वो विश्व में कौन-कौन से हैं, कुछ महत्वपूर्ण Volcanoes को देखते हैं। वो हैं आपके विसुवियस, ठीक है, पहले खूब eruption हुआ और धीरे धीरे इटली में है, इतना eruption हुआ कि उसने एक दो शहर ही तबाह कर दिए। तो आपका जो है विसुवियस अभी eruption इसमें नहीं हो रहे हैं कई सालों से। मैं एक जगह पढ़ रहा था, उसमें लिखा था कि सौ साल से लगभग इसमें eruption नहीं हुआ है, मतलब कुछ भी नहीं निकल रहा है, रा, राख और गैस और कुछ भी नहीं निकल रहा है। तो ये हो गया आपका डॉर्मेंट या passive. Mount Fujiyama Japan, Narcondam India में, इंडिया में दो आइलैंड हैं वॉल्केनिक, एक बैरन है एक्टिव है, Narcondam है पैसिव है, याद रखिएगा। और आपका नेक्स्ट है माउंट किया हवाई आइलैंड में। हवाई आइलैंड अपने वॉल्केनिक eruption के लिए बहुत फेमस है, लेकिन माउंट किया वहां पर क्या हो गया है, पैसिव या डॉर्मेंट volcano हो गया है। हवाई के ज्यादातर जो Volcanoes हैं वो एक्टिव हैं, लगातार धुआं धाकड़ फेंक रहे हैं। ओके, फिर तीसरी कैटेगरी है डेड या एक्सटिंक्ट volcano, मतलब इसमें कभी हुआ रहा होगा, है ना, आज के चार छह सौ साल पहले हुआ रहा होगा और अभी कुछ नहीं हो रहा है, और उसमें से कभी धुआं धाकड़ भी नहीं निकल रहा है, मतलब धुआं आपका हो गया, जैसे ना वॉल्केनिक जो गैसेस होती हैं, वाटर वेपर होते हैं, वो निकलते रहते हैं। अगर volcano क्या है इरप्ट नहीं हो रहा है फिर भी कुछ ना कुछ ऐसे निकलता रहता है, है ना। तो अभी कुछ भी वहां से अगर नहीं निकल रहा है और कोई संभावना भी नहीं है, जो भी जियोलॉजिस्ट हैं वो कहते हैं भैया ये क्या हो चुकी है जोन, इसका सब मटेरियल निकल चुका है, ये स्टेबल जोन हो चुकी है। तो अगर ऐसी चीजें होती हैं तो वो होता है डेड या एक्सटिंक्ट volcano. कौन कौन से हैं? चिम्बेराजो। अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए चिम्बेराजो किस जगह पर है। किलीमंजारो अफ्रीका में है, कहाँ पे है कमेंट करके बताइए, है ना। आपने गाना भी सुना होगा किलीमंजारो लड़की पर्वत की यारो, तो आप मुझे किलीमंजारो को कमेंट करके बताइए किस जगह पर है। देवमंद एंड कोह ए सुल्तान ईरान, ये ईरान के दो एक्सटिंक्ट volcano है, पहले ईरान में भी eruption हुए थे, तो एक जगह हो गई देवमंद और दूसरी कोह ए सुल्तान। फिर आपका है एकानकागुआ, तो एकानकागुआ पेरू सॉरी जो चिली और अर्जेंटीना है उसके बॉर्डर पर है। कहाँ? साउथ अमेरिका में है चिली और अर्जेंटीना कंट्रीज, तो चिली और अर्जेंटीना में है एकानकागुआ। तो ये डेड या एक्सटिंक्ट volcano है। तो ये सारे के सारे कौन से ये types of volcanoes थे जो मुझे लगा जरूरी है, मैंने आपको एकदम सिंपल करके इस वीडियो में बताया। अगर आपको मेरा वीडियो इंफॉर्मेटिव लगता है, आपको लगता है कि या ये आपके काम आएगा, तो इसको लाइक करिए, share करिए, चैनल को subscribe करिए, दोस्तों तक पहुंचाइए। मैं लगातार इसी तरीके से आपको इंफॉर्मेटिव वीडियोस बना करके ज्योग्राफी को एकदम सरल शब्दों में पहुंचाने की कोशिश करूंगा। और हाँ, मेरे चैनल का नाम अविरल धारा है, इसको subscribe जरूर कर दीजिएगा। Thank you very much.